Moto G85 5G के अंदर में काफ़ी कुछ जो है करके गेमिंग वाले डेडिकेटेड फीचर्स है, जिसके बारे में आज की वीडियो में बताना चाहूँगा। एंड जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एज वगैरह में जो लाइटिंग्स देखने को मिल रहा है, देख रहे हो, देखो काफ़ी कमाल का है। तो ये सारा चीज़ आपको आज की वीडियो में पता चलेगा, इसलिए दोस्तों वीडियो को लाइक जल्दी से कर दो। अब देखो इसको गेम मोड यहाँ से हम एक्टिवेट कर सकते हैं, जिसको मोटोरोला कहते हैं गेम टाइम। अब देखो ये क्या होता है कि ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, जैसे आप गेम को ऑन करोगे, जैसे मैंने यहाँ BGMI को ऑन करके रखा है, तो यहाँ पे क्या हो जाए ऑटोमेटिकली आपको गेम मोड आ जाएगा। एंड यहाँ पे देखो सेटिंग्स के अंदर में क्या-क्या चीज़ें आपको ओवरऑल देखने को मिलता है। पहले तो देखो आपको यहाँ पे सीपीयू का यूटिलाइजेशन दिखा दिया जाएगा और जीपीयू जो ग्राफिक का यूटिलाइजेशन वो दिखाई दिया जाएगा, आपको एफपीएस दिखाई देगा, रैम दिखाई देगा और आपका जो ओवरऑल कोर का जो सीपीयू का टेम्परेचर है वो दिखाई देगा। बट इसके अलावा काफ़ी कुछ ज़्यादा कुछ फीचर्स है और इसके बारे में भी मैं बताने वाला हूँ, एक एक बार मैं कवर करता हूँ। अब देखो पहला वाला ऑप्शन है ब्लॉक कॉल। अब इससे क्या होगा कि आपको जब भी आप गेम खेलते रहोगे ब्लॉक कॉल्स पे रख दोगे तो भाई आपको कॉल्स बिल्कुल भी नहीं आएंगे। एंड सेम थिंग नोटिफिकेशन को भी आप ब्लॉक कर सकते हो। नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों लॉक्ड मोड। अब ये लॉक्ड मोड क्या होता है कि जैसे कि मान लो आपका देखो जैसे का आप देखो ऐसे शेक किया तो आपको लाइटिंग्स आता है, कैमरा आता है, तो अलग-अलग फीचर्स जेस्चर वाले फीचर्स आते हैं। साथ में आपको देखो जैसे ये किया तो हम गेम को ऐसे मेन मेन्यू में जाने जैसा ऑप्शन चला जाता है। तो ये जितने भी जेस्चर्स हैं ना, इंक्लूडिंग सिस्टम जेस्चर्स, सभी को हम ब्लॉक कर सकते हैं। देखो जैसे कि मैंने अब गया लॉक मोड पे कर दिया, अब देखो ये वाला जेस्चर काम नहीं करेगा, यानी गेम खेलने वक्त आपका गेम ऑटोमेटिकली पीछे वगैरह नहीं जाएगा। तो ये एक फंक्शन है जो कि काफ़ी बेहतर फंक्शन लगा मुझे, जो लोग भी गेमिंग करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों यहाँ पे टच सेंसिटिविटी। ये क्या होता है कि आपका जो टच सैम्पलिंग रेट है उसको काफ़ी बेटर बना देता है, बेसिकली गेमिंग में आपको काफ़ी हेल्प करता है और आपका टच रिस्पॉन्स जो है ना काफ़ी फास्ट हो जाता है। साथ में आता है आपको वाईफाई लेटेंसी। ये क्या करेगा कि वाईफाई के द्वारा आपका नेटवर्क अगर कनेक्टेड रहेगा तो भाई उसका लेटेंसी लेवल अच्छा कर देगा और लेटेंसी बेसिकली कम मिलेगा, जिससे कि आपको गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर हो जाएगा, जो कि मेरे मामले में भाई काफ़ी तगड़ा है। ऐसा फीचर जो ना हर एक फ़ोन में गेमिंग मोड में रहना चाहिए। नेक्स्ट आ जाता है ऑकोस्टिक लाइट, जो अभी आपने देखा एज लाइटिंग। अब देखो ये ऑफ हो गया, अब मैं जैसे इसको ऑन करता हूँ, अरे कभी काल देखो मिस टचेस भी होता है यहाँ पे। तो अब मैंने ऑन कर दिया तो ये क्या हो गया, साइड में आपको जो भी म्यूजिक बज रहा होगा, जो भी साउंड आता रहेगा, उसके हिसाब से ये जो ना साइड लाइट्स वगैरह जलेगा। इसी के साथ में दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो आपको बहुत सारे और भी ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ ऐप्स के अंदर जाओगे तो आपको बहुत सारे ऐप्स आप यूज़ कर पाओगे। जैसे कि ये किया हमने छोटा सा एक एप्लीकेशन ऐप को, यूट्यूब ऐप को ओपन कर लिया, ये कर सकते हो। अब यहाँ से इसको क्लोज भी कर सकते हो। साथ में अगर और भी एप्लीकेशन चाहिए यहाँ पे हम टिक करेंगे तो हमें जो है ना एडिट वाले ऑप्शन पे आपको बा, बाकी जितने भी मोबाइल के अंदर में आपके इंस्टॉल्ड ऐप है सभी आ जाएंगे, जिसको चाहे आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर में। सेटिंग्स के अंदर में आपको Gametime mode आपको ऑन अगर रखे रहोगे तो वह ऑटोमेटिकली ये ऑन हो जाएगा, फिर को ऑन ही रखते थे। साथ में यहाँ पे शो लेबल्स वगैरह रख सकते हो, हाइड कर सकते हो इसको, फ्रीक्वेंसी समरी रख सकते हो, आप देख सकते हो इस तरह से समरी वगैरह दिखा देगा। एंड साथ में बात करें यहाँ पे और भी सेटिंग्स में आपको ऑप्शन दे के रखा है, एक है फोकस मोड, यहाँ पे, यहाँ पे चले जाएंगे तो आपको एक मिनट फिर से मैं पीछे जाता हूँ। देखो ये सेटिंग्स है अपना, एंड यहाँ जाओगे ऑलवेज इन फ्री फॉर्म का ऑप्शन है आपको, कॉर्नर डिटेक्शन जो कि, अ, जो एड स्क्रीन देखो यहाँ पे जो है ना साइड बाय साइड पूरा ही एड स्क्रीन है, तो अब क्या होगा खेलने वक्त जो है ना आपका, अ, एक्सीडेंटल टचेस को मिस ना हो, उससे दिक्कत प्रॉब्लम ना हो, जिसकी वजह से जो है ना ये वाला फीचर दे के रखा है। इसको भाई कैंसिल कर देते हैं। ओके, यहाँ पे गए तो एडजस्ट वगैरह का जो है ना अब देखो आप अपने हिसाब से ऐसे सेट कर सकते हो। जैसे कि आपको लार्ज एरिया चाहिए तो आप लार्ज पे क्लिक करोगे तो देखो इतना एरिया पे जो है ना इसका काम करेगा ये, तो ये ऐसे करेगा, इसको डिसेबल कर सकते हो। तो बेसिकली जो है ना एज डिटेक्शन, या फिर जब यूजुअली क्या होता है कि भाई आप फ़ोन को जैसे हाथ में पकड़ते हो ना तो देखो ये थंब ऐसे टच होता है, तो ये एज को, इस टच को डिटेक्शन वो नहीं करेगा, जिसके हिसाब से आपका जो है ना गेमिंग वाला मिस टचेस वगैरह इश्यूज वगैरह नहीं देखने को मिलेगा। इसके अलावा देखते हैं दोस्तों और भी नॉर्मल से सेटिंग्स वगैरह देख के रहेगा, डिस्प्ले रिफ्रेश रेट वगैरह, बट ये इससे देखो आपका यू नो, अ, गेम का you know F P S increase नहीं होगा, ये मैंने चेक किया तो भाई मतलब क्यों दे के रखा है मुझे भी पता नहीं, बट हाँ मैंने आपको दिखा दिया। देन अडाप्टिव ब्राइटनेस को आप डिसेबल कर सकते हो जो कि ऑटोमेटिकली इंक्रीज डिक्रीज होता है। बाकी इसके अलावा चलते हैं दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो भाई काफ़ी अच्छी तरीके से चीज़ें वगैरह दे के रखा है। आप इसको भी एडिट बटन पे क्लिक करके आप सारे चीज़ें एडिट कर सकते हो, कोई एक्स्ट्रा चीज़ ऐड और रिमूव कर सकते हो। साथ में यहाँ पे आपको वॉल्यूम और ब्राइटनेस का भी एक्सेस दे के रखा है। तो ये रहा गेमिंग के फीचर दोस्तों इस Moto G85 5G के अंदर। बाकी आपको कैसा लगा let me know in the comment section. Video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और मैं मिलता हूँ ऐसा आप लोगों से अगली वाली वीडियो में।